तो आज हम बात करने वाले हैं various causes of failure की अब flexible payment हमने समझ लिया जान लिया उसके फाइदे नुकसान की बात कर ली कैसे design करते हैं उस time पे कौन-कौन से factors consider करते हैं यह जान लिया बट जब वहां पे बहुत सारी disadvantage की बात कर रहे थे तो वहां पे कुछ failures की भी बात हो रही थी तो अब उन failures के क्या reasons है क्या cause है उनके उपर बात करते हैं कि करके अब उस various causes के उपर बात करने से पहले हम समझ लेते हैं कि किस किस टाइप के चीजों को failure के अंदर consider करते हैं अग अगर मैं बात करूं जो localized depression की अगर मैं बात करूं नॉर्मली नॉर्मली वो किसको follow करते हैं जहां पर हीविंग होती है उस हीविंग के vicinity में वो एक localized depression आता है इसी sequence से एक क्या चीज़ डिवलाप होती है आपका जो surface है pavement की surface है वो थोड़ी सी बेवी surface generate होती है ठीक है अब failure किसी एक या एक से ज्यादा component जो भी होंगे pavement के अंदर होगे वहां किसी में भी आ सकता है ठीक है वहां किसी भी एक layer में surface में failure आ सकता है जिसके कारण से आपके पूरी के पूरे pavement में failure माना जाएगा और बहुत बार बहुत बार जब बना रहे होते हो तो designing के टाइम पर भी बहुत ज्यादा unevenness भी एक तरीके का failure माना जाता है बहुत जगह यह unevenness ट्राफिक के applications के बाद होती है बहुत बार क्या होता है जब आप बना रहे होते हो और आपको एक skill labor नहीं मिलती है या फिर एक सही एक इंजरेंग परस्पेक्टिव नहीं मिलता है नौलेज नहीं मिलता है तो designing के टाइम पर मैंनों बनाने के टाइम पर वह unevenness आती है तो जिसको हम क्या मान के चलते हैं एक तरीके का failure ही मान के चलते हैं अब यहां पर बहुत सारी डाइस्ट्रेस वगेरा जनरेट होती है जो कि अलग अलग deterioration और failure को शो करती है और बहुत सारा कहीं न कहीं यह डाइस्ट्रेस या फिर यह सारी चीज़ें contribute करती हैं हलाके अलग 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 एक several factors हैं तूसरी चीज़ यह के जो bituminous films है वह bituminous films के अंदर भी oxidation है अलग अलग detrimental actions होते हैं उसके अंदर क्यों क्यूंकि water जो होता है bituminous के अंदर जाके settle हो जाता है और वो कहीं न कहीं रुखा हुआ जो वोइच में पानी हो कहीं न कहीं उसको क्या करता है खराब कर रहा होता है या पिर कमजोर कर रहा होता जो कि किसी भी small amount of loading के अंदर क्या हो जाता है वो fail कर जाता है या फिर cracks generate हो जाते हैं या फिर आनी तो अगर pavement cement concrete pavement है वहाँ पर joint है तो वहाँ पर भी cracks वगेरा generate होने लगते हैं तो कुल मिला कि यह basic understanding थे background का के आप failure किस चीज़ को consider कर रहे हो अब हम बात करेंगे various causes of failure की है न तो अगर मैं सबसे पहली बात कर हूं तो यह क्या हो जाएगा longitudinal cracking क्या हो जाएगा यह longitudinal अब हम various किसकी बात करें cause of failures की बात करने cause of failures की बात करें सबसे पहला आपका क्या हो जाएगा longitudinal cracking दूसरा आपका reflection cracking यह क्या होती है चीज़े हम इसके ऊपर बात करेंगे ठीक है तीसरा आपका हो जाता है map cracking या फिर आपका alligator alligator और मैप cracking जी हाँ जिनको भी लग रहा होगा यह alligator वह आप लोग सही समझ रहे हैं alligator यह ना चौथा आपका share failure चीर फेलियर हो गया share failure एंड क्रेकिंग उसके बाद लैक ओफ वाइनिंग लैक ओफ बाइनिंग बाइनिंग सही से ना हो ठीक है विच लोवर लेयर लोवर लेयर के साथ उसके बाद आपका आ जाता है frost हीविंग और उसके बाद आ जाता है आपका consolidation आपका क्या जाता है consolidation of pavement layers ठीक है तो जब हम एक एक करके इन इस कोजिस की बात करते तो सबसे पहला आपका क्या आता है longitudinal cracking आता है frost action के कारण या फिर volume change होता है differential volume change होता है उसके कारण से आपकी जो fully pavement की thickness है उसकी transverse direction में एक जो crack generate होता उसको आप क्या बोलते है longitudinal cracking बोलते हैं ठीक है यह बड़े ध्यान से सुनिएगा longitudinal cracking बोलते हैं उसके बाद reflection cracking यह reflection cracking ज्यादा तर आप वहां पर देखने को मिलता है जहां पर आपकी RCC की road है या फिर CC की road है उस CC आप देख रहे होंगे इस तरीकी की pavement है यह pavement के अंदर इस तरीके से यहाँ पर इस तरीके स्क्राइक आ जाएंगे और अगर मैं टॉप से बात करूँ तो टॉप से कुछ इस तरीके से दिखेंगे इसा लगता है कि alligator का सरीर है यह जो दाने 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 इसलिए इसको alligator का नाम देते हैं ठीक है उसके बाद आपका आजाता है शेयर शेयर failure cracking शेयर के कारण फिर उसके बाद आ जाता आपका lack of winding when lower layer जाहिर सी बात है अगर आपकी binding lower layer के साथ किसी भी component की इस subgrade के साथ सब्वेस के material की binding नहीं हुई तो crack आएगा इसके साथ नहीं हुई इसके साथ नहीं हुई इसके साथ नहीं हुई तो crack आएगा उसके बाद frost heaving frost heaving क्या होता है frost heaving क्या होता है आप लोगों ने बच्पन में कहानी सुनी होई होगी आप लोगों अचानक से ख़वर उरती उरती आती होगी कि जमीन में से मूर्ती निकली है बागवान निकले और लोग वहां पर पूझा करने आ जाते थे क्यों तो बहुत लोग पहले के टाइम पर बहुत लोग क्या करते थे और उसके उपर मूर्ती रख देते थे तो जैसे ही 24 गंटे होते थे तो आप पता यह अंकुरित दाने यह दिरे दिरे बढ़ेंगे बढ़ेंगे और जिसके कारण्ट से क्या होता था यह मूर्ती थोड़ी सी एक्सपोज्ड होती थे अब क्योंकि वहां से भगवान निकले तो वहां पर गड़्डा तो करेंगी यह होती हीविंग कि थोड़ी से मिट्टी हल किसी उठी हुई रहती प्रोजेक्शन रहता है अब जब मैं फ्रॉस्ट हीविंग की बात करता हूँ तो क्या होता है जो अंदर पानी मॉइस्ट्र है मिट्टी के अंदर जब टेंपरेचर कम होगा जाहिर सी बात है वह 20 को खाडता है तो उसका क्या होता है वो frost proving है जो को कि क्या करेगा जिसके कारण से क्या होगा लोड़ के कारण वी जगा फे जांपर उसके coordinates डूड गया है वही से deformation आना स्टार्ट हो जायगा और आज आपका Consolidation Consolidation जो की आप स्वाइल मेकानिक्स के अंदर पढ़ेंगे बट फिर भी मैं एक ओवर्वियू देता हूं Consolidation एक टाइम डिपेंडेंट प्रोसेस होती है जिसके अंदर आप क्या करते हैं एयर को आप एयर को पोर्स से हटाते हैं ठीक है सुरी वाटर का जो रेडेक्शन होता है वो Consolidation के अंदर ऐसा होता है तो अलग अलग लेर्स है तो अलग अलग लेर्स के अंदर वाटर है जाहिड सी बात है लोडिंग आएगी लोडिंग करन्ट क्या होगा पानी का रेडेक्शन होगा तो उस प्रोसेस को आप क्या बोलते हैं Consolidation तो यह कुछ वैरियूस कॉजस और फेलियर हैं आपके फ्लेक्जिबल पेविमेंट के जो कि आज हमने डिसक्स के हैं आई होप आपको समझ में आया अंच आप ग्जबल पक्वाळ यहाद शुच को कि एन हमने लोग यह रखी जो आपके झाएधछि को आपको आपको आपका।